हेलो फ्रेंड्स, मैं Study 91 चैनल से नितिन गुप्ता आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और आज दोस्तों हम लोग Modern History क्लास को कंटिन्यू करने जा रहे हैं और आज का टॉपिक हमारा है Bhaarat Me Samachar पत्रों का इतिहास। इसके पहले इस टॉपिक पे हम लोग बात कर चुके हैं, यानी इसका पहला पार्ट आ चुका है और आज इसके पार्ट टू के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद समाचार पत्रों का योगदान कितना था, इसके बारे में आज हम अच्छे से देखने वाले हैं और पढ़ने वाले हैं। साथ ही साथ आप लोगों को यह भी पता चल पाएगा कि इन समाचार पत्रों के माध्यम से कैसे हमारे देश के युवाओं को, हमारे देश के समाज को जागृत किया जाता था, ये सब भी आप जान पाओगे। ठीक है, हाँ एक चीज और कहना चाहूंगा, किसी तरह का अगर एडवर्टीजमेंट आता है आपके वीडियो देखने के दौरान तो प्लीज हाथ जोड़कर आप सभी से निवेदन है, उसको आप लोग पूरा देखा करिए, उसको स्किप मत किया करिए। उसी से दो पैसे की इनकम होती है, अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा हमारा फायदा हो जाएगा। और वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो शेयर जरूर से करिए ताकि हर एक भाई बंधु इसको देख पाए। तो आइए अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। तो Bhaarat Me Samachar पत्रों का इतिहास, और आज हमको बात करना दोस्तों कि अठारह सौ सत्तावन यानी अठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह हुआ था, जो क्रांति हुई थी भारत की आजादी के लिए, उस समय में और उसके बाद के समय में समाचार पत्रों का इतिहास क्या रहा। दोस्तों अठारह सौ सत्तावन ये बड़ा इंपॉर्टेंट पीरियड है। अठारह सौ सत्तावन के पहले काफी समाचार पत्र आए और इसके बाद भी काफी समाचार पत्र आए, लेकिन दोनों में बड़ा अंतर था। अंग्रेजों को लगने लगा था कि भारतीय समाचार पत्र या भारतीयों के द्वारा जो भी समाचार पत्र प्रकाशित किया जा रहा है उससे भारतीय जनता जागृत हो रही है। किसके लिए जागृत हो रही है? आजादी के लिए जागृत हो रही है। उनके मन में आजादी को लेकर के काफी उत्तेजनाएं हैं और इसी वजह से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जनता का, किसानों का, जमींदारों का, मतलब देखा जाए तो लगभग सभी वर्गों का अपना अपना योगदान था। और इसमें कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा योगदान समाचार पत्रों का भी था, क्योंकि समाचार पत्रों के माध्यम से एक दूसरे के आचार विचार एक दूसरे तक पहुंच पाते थे, जिसके द्वारा व्यक्ति क्या होता था, जागता था। यानी जो खोई व्यवस्था में रहता था वो जागता था। किसके लिए? ताकि हमें भी आजादी मिले, हम आजादी ले सकते हैं, छीन सकते हैं, जीत सकते हैं। ठीक है, और अंग्रेजों को लगा कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है इसमें समाचार पत्रों का बहुत बड़ा योगदान था, इसीलिए अठारह सौ सत्तावन के बाद अंग्रेजों ने समाचार पत्रों पर कड़े प्रतिबंध लगाए। दोस्तों प्रतिबंधों के बारे में मैं आपको पूरा इतिहास बताऊंगा शुरू से लेकर के, ठीक है, एकदम स्टार्टिंग से लेकर के कितने कितने प्रतिबंध अंग्रेजों के द्वारा लगाए गए, उस पर पूरी एक अलग से आपकी क्लास लगेगी। ठीक है, आने वाले एक दो दिन में उस पर हम बात करेंगे। आज हम सिर्फ समाचार पत्रों के बारे में बात करने वाले हैं। तो याद रखिए कि अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन के बाद जो अपने प्रतिबंध थे, जो कि पहले भी लग रहे थे, उसको और कड़ा कर दिया और नियंत्रित कर दिया, ताकि भारतीयों द्वारा जो समाचार पत्र पत्रिकाएं प्रकाशित किए जा रहे हैं उन पर रोक लगाया जा सके, क्योंकि अगर उन पर रोक लगेगा तभी अंग्रेज भारत में टिक पाएंगे, अदरवाइज टिक नहीं पाएंगे। और उसीलिए उन्होंने ऐसा किया। एक चीज और, अठारह सौ सत्तावन एक ऐसा दीवार था बीच में जिसके बाद अंग्रेज भी उतर आए पत्रकारिता करने के लिए। क्या मतलब सर, एक तरफ अंग्रेज और दूसरे तरफ भारतीय, एक तरफ अंग्रेज और दूसरे तरफ भारतीय, ये दोनों लोगों ने अपने अपने माध्यम से पत्र पत्रिकाएं और समाचार पत्रों को निकाला। ठीक है, एक बात तो समझ में आती है कि भारतीय समाचार पत्र क्यों निकाल रहे थे, ताकि हम आजाद हो सके, हम अपने स्वाधीनता की लड़ाई लड़ सके, अंग्रेजों के चुंगल से मुक्त हो सके। हमारा अपना उद्देश्य था। और भी उद्देश्य था, अंधविश्वासों से हमने आपको निकाल सके, जो जो सामाजिक कुरीतियां हैं, प्रथाएं हैं, उनसे उभर पाएं और एक अच्छे समाज की, एक अच्छे नागरिक होने का कर्तव्य निभाएं और एक अच्छे समाज का निर्माण करें। ये भारतीयों का उद्देश्य था। लेकिन ये जो अंग्रेज अपने पत्र पत्रिकाएं निकाल रहे थे, इनका उद्देश्य क्या था? इनका उद्देश्य था कि भारतीय के जो भावनाएं हैं उनको दबा दें, उनको दबा दें और उनको हावी ना होने दें। इसीलिए दोस्तों यहां पर अंग्रेज ने भी कई सारे समाचार पत्र निकाले और आपके एग्जाम में यहां से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। यानी कुल मिला जुला कर एक लाइन बात आपसे कहना चाहूंगा कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में अंग्रेजों के माध्यम से क्या किया गया, इस पत्रकारिता को बांट दिया गया, एक तरफ भारतीय दूसरा तरफ अंग्रेज। ठीक है, ऐसे बांट दिया, या ऐसे कह दें कि क्षेत्रीय आधार पर बंटवारा कर दिया गया, जाति आधार पर बांट दिया गया। ठीक है, जो पत्रकारिता हुई थी, जो पत्रकारिता थी उसको बांट दिया गया, यानी जो पत्रकारिता का मूल उद्देश्य था वो अब खत्म हो रहा था धीरे धीरे। तो कुल मिला जुलाकर एक तरफ अंग्रेजों की तरफ से समाचार पत्र आते थे, एक तरफ भारतीयों की तरफ से समाचार पत्र आते थे। अच्छा एक बात बताओ, आपसे सिंपल सी बात पूछूं कि अंग्रेज किस समाचार पत्र को प्रोत्साहित करेंगे, किसको सरकारी लाभ देंगे, किसको सरकारी सहायता देंगे, किसको प्रतिबंध से मुक्त रखेंगे, अंग्रेजों वाले समाचार पत्रों को या फिर भारतीयों वाले समाचार पत्रों को? बताओ किसको? तो आप कहोगे सर अंग्रेजों वालों को। बिल्कुल सही, याद रखिए अंग्रेजी समाचार पत्रों को काफी सरकारी अनुदान, सरकारी लाभ, सरकारी सहायता मिलता था। वहीं भारतीय समाचार पत्रों पर कड़े प्रतिबंध लगाए जाते थे। समझ में आ गई इतनी बात? यानी अब चलते हैं, यानी आज की क्लास में हम लोग क्या थोड़ा सा फोकस करेंगे अंग्रेजी समाचार पत्रों की तरफ। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। और यहां से अभी आपका बेस बन गया होगा। बेस बनना बहुत जरूरी है, अगर बेस नहीं बनेगा तो मजा नहीं आएगा पढ़ने में। दोस्तों बहुत फेमस एक पत्र है, समाचार पत्रिका, आपको पता होगा, Times of India. Times of India आप सभी लोग जानते हैं ना, Times of India. Times of India का दोस्तों संपादन किया गया अठारह सौ बासठ में। याद रखिए अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई थी, अठारह सौ अट्ठावन में जो कंपनी का शासन था वह समाप्त कर दिया गया। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को वायसराय बना दिया गया लॉर्ड कैनिंग को, और उसके बाद जो भारत पे नियंत्रण था वो ब्रिटिश संसद का हो गया, वहां की महारानी का हो गया। तो यहां देखिए अठारह सौ बासठ की बात कर रहे हैं, इसी समय आया था Times of India, most important, ये अंग्रेजी भाषा का एक प्रमुख समाचार पत्र था।
इसके अलावा दोस्तों आगे आपने नाम सुना होगा इंग्लिश मैन का। कितने लोगों ने नाम सुना है? इंग्लिश मैन। इंग्लिश मैन एक महत्वपूर्ण पत्रिका थी। देखिए टाइम्स ऑफ इंडिया फेमस इसलिए है क्योंकि टाइम्स ऑफ इंडिया आज भी समाचार पत्र के रूप में हमारे सामने है, इस वजह से हम लोग इसको याद रखते हैं। तो अठारह सौ बासठ एक तो आप याद रखिएगा, एग्जाम में आपसे कई बार क्वेश्चन पूछता है। और यहां पर इंग्लिश मैन और फ्रेंड्स ऑफ इंडिया ये भी पत्रिकाएं थी। ये जो समाचार पत्र थे ये कलकत्ता से लॉन्च किए जाते थे, ठीक है। कौन कौन से? Friends of India, friends friends of India, ठीक है। ये दो समाचार पत्र थे जो कि कलकत्ता से लॉन्च किए जाते थे, वहां के सबसे प्रमुख समाचार पत्र थे। कलकत्ता ही क्यों दोस्तों, कलकत्ता इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये जिस टाइम की मैं बात कर रहा हूं उस टाइम में भारत की राजधानी कहां हुआ करती थी? कलकत्ता। इसलिए कलकत्ता पर विशेष नजर हुआ करता है। आप जब भी पढ़ते हो तो आप देखते हो कि ज्यादातर सोसाइटी, ज्यादातर समाचार पत्र पत्रिकाएं, ज्यादातर प्रमुख व्यक्ति कहां से बिलोंग करते हैं? कहीं ना कहीं वो कलकत्ता से बिलोंग करते हैं। तो वहां की बहुत प्रसिद्ध ये पत्र पत्रिकाएं थी, समाचार पत्र, ठीक है, इंग्लिश मैन और फ्रेंड्स ऑफ इंडिया। एक और पत्र है दोस्तों, पत्र देखिए जब भी पत्र बोलूं समाचार पत्र, पत्र मतलब कौन सा पत्र? हम समाचार पत्रों का इतिहास पढ़ रहे हैं तो पत्र में समझिएगा। एक और है स्टेटमैन, ठीक है, स्टेटमैन, स्टेटमैन भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये अठारह सौ अठहत्तर में आया था, ठीक है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछ लेते। तो टाइम्स ऑफ इंडिया, इन लोगों का नाम याद रखिए। एक तो हो गया कलकत्ता का। दूसरा अगर हम आगे बढ़े मद्रास की बात करें तो मद्रास में एक समाचार पत्र आता था मद्रास मेल, लिखना पड़ेगा, चलिए लिख दे रहा हूं यहां पर, एक एक करके लिख लीजिए, अभी इसके बारे में और बात बताता हूं। तो मद्रास मेल कहां से था, आपको नाम भी देखने से लग जाएगा, मद्रास मेल तो समझ सकते हैं मद्रास से आता था। इसी तरह अपना इलाहाबाद जो है, इलाहाबाद से एक समाचार पत्र आता था पायनियर, क्या आता था? पायनियर समाचार पत्र, याद रहेगा आपको, यह सरकारी अनुदान से चलता था, सरकारी सहायता से चलता था। तो यहां लिख दे रहा हूं पायनियर, पायनियर ये कहां से आता था दोस्तों? ये इलाहाबाद से लॉन्च होता था। देखिए जितना मैं याद करा रहा हूं उतना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कम से कम इतना तो आपको याद ही होना चाहिए, आपके दिमाग में बिल्कुल फीड होना चाहिए, बहुत जरूरी है फीड होना। तो पायनियर याद रखिएगा इलाहाबाद से। कौन कौन सा हो गया? टाइम्स ऑफ इंडिया सिंपल था, ये मुंबई से था अठारह सौ बासठ में। इंग्लिशमैन और फ्रेंड्स ऑफ इंडिया कलकत्ता से। स्टेटमैन याद रखिए काफी इंपॉर्टेंट है अठारह सौ अठहत्तर में। पायनियर इलाहाबाद हो गया, मद्रास मेल मद्रास से हो गया। एक और आता था लाहौर से लॉन्च होता था दोस्तों, सिविल एंड मिलिट्री गजट, याद रहेगा, सिविल एंड मिलिट्री गजट। ये चार पांच हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सिविल बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है अभी मैं आपको बता रहा हूं, यहीं से मैं आपको आगे बढ़ाऊंगा खाका दे करके। Civil and military, civil and military ये कहां से आता था दोस्तों? ये लाहौर से आता था, ठीक है। सिविल एंड मिलिट्री गजट भी लगा दीजिएगा, गजट पूरा नाम, ठीक है, ये लाहौर से आता था, लाहौर, लाहौर, ठीक है, ये लाहौर से आता था। तो कम से कम ये चार पांच तो आपके दिमाग में होने चाहिए। अब इस चार पांच के माध्यम से हम क्या बताने जा रहे हैं ये समझिएगा, एक एक करके पढ़ते हैं दोस्तों। इन सभी में सबसे ज्यादा फेमस कौन था, तो याद रखिए, रेड पेन से हाईलाइट कर दे रहा हूं, इंग्लिशमैन। सबसे प्रमुख समाचार पत्र कौन था? इंग्लिशमैन सबसे प्रमुख था। क्यों प्रमुख था? क्योंकि ये सबसे ज्यादा रूढ़वादी था, सबसे ज्यादा प्रतिक्रियावादी था, इस वजह से हमेशा चर्चा का विषय बना रहता था। टाइम्स ऑफ इंडिया नहीं, टाइम्स ऑफ इंडिया नहीं, कौन सा? इंग्लिशमैन जो कलकत्ता से आता था, ये सबसे रूढ़वादी था, इस वजह से हमेशा चर्चा का विषय बना रहता था। स्टेटमैन की बात करूं जो अठारह सौ अठहत्तर में आया था, ये उदारवादी विचारधारा के लोग इसमें अपनी चीजों को लिखते थे। स्टेटमैन, ठीक है, स्टेटमेंट को याद रखिए स्टेटमेंट से, स्टेटमेंट, स्टेटमेंट मतलब क्या याद रखिए, कैसा स्टेटमेंट? उदारवादी, याद रखिए प्रतिक्रियावादी था, ये उदारवादी था। पूछता आपसे एग्जाम में, ठीक है। अगर हम ये बात करें पॉइनियर, इलाहाबाद से जो आता था, पायनियर की बात करूं तो इसको सबसे ज्यादा सरकारी अनुदान मिलता था, यानी सरकार के समर्थन में लाया गया था। क्या समझ में आए? सरकार के समर्थन में लाया गया था। यही अगर बात करूं मद्रास मेल की, तो मद्रास मेल जो था ये भूस्वामियों के लिए, भू महाजन के लिए, या जो बड़े महाजन होते थे या यूरोपीय वाणिज्य जो काम करते थे, कॉमर्शियल काम करते थे, उनके विचारधारा को लेकर चलता था। कौन सा है? मद्रास मेल। फिर से आपको याद दिला रहा हूं, मद्रास मेल जमींदारों के लिए, भूस्वामियों के लिए, कॉमर्शियल लोगों के लिए, उनके लिए चलता था मद्रास मेल। पॉइनियर सबसे ज्यादा सरकारी अनुदान, सरकार के समर्थन का काम करता था। इंग्लिशमैन प्रतिक्रियावादी था, रूढ़िवादी था। स्टेटमैन ये क्या था? ये उदारवादी विचारधाराओं का समर्थक था। जबकि ये मिलिट्री एंड सिविल गजट जो है, जो लाहौर से आता था दोस्तों, ये कैसा था? तो ये ब्रिटिश विचारों का समर्थक था। ये चार पांच आपको अंग्रेजी वाले जो हैं इनको याद रखिए। यानी कुल मिला जुला के बात यह दोस्तों कि अठारह सौ सत्तावन के बाद कहानी कुछ ऐसी बनी कि अंग्रेजी समाचार पत्रों की भूमिका भी धीरे धीरे नजर आने लगी। अगले दस बीस सालों में देख रहे हो, देखो अठारह सौ बासठ, अठहत्तर, अगले दस बीस सालों में समाचार पत्रों में अंग्रेजी भाषा का एक बहुत बड़ा योगदान देखने को मिला। चलिए अब थोड़ा सा मैं आपको लेके चलता हूं हिंदी भाषा के समाचार पत्रों की तरफ और उधर से मिक्स करता हूं दोनों को, हिंदी और इंग्लिश को मिक्स करिए। बहुत टेक्निकल चैप्टर है, इत्मीनान से सुनेंगे समझेंगे तो याद हो जाएगा और हर बार एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है। अभी आज बहुत सारे कंफ्यूजन मैं आपके दूर करने वाला हूं, तो आइए अब हम लोग बढ़ते हैं हिंदी समाचार पत्रों की तरफ और फिर उसके बाद दोनों को मिलाते हैं कि कैसे दोनों का संगम होगा, हिंदी और अंग्रेजी का संगम कैसे होगा। चलिए तो आगे बात करूंगा दोस्तों, लेकिन उसके पहले एक चीज याद रखिए, एक तरफ अंग्रेज जो समाचार पत्र निकाल रहे थे, तो क्या भारतीय चुप बैठेंगे? ना ना ना, भारतीय चुप नहीं बैठेंगे। भारतीयों ने भी धुआंधार समाचार पत्र निकालना शुरू किया। अभी तक क्या था कि पर्टिकुलर किस जगह से निकलता था और अठारह के बाद ऐसा हो गया कि हर एक क्षेत्रीय भाषाओं में, ठीक है, मराठा से निकलने लगे, पंजाब से निकलने लगे, उत्तर प्रदेश से निकलने लगे, ठीक है। जैसे उद्दंड मार्तंड पहला पढ़ते हो ना, पहला है जुगल किशोर जी ने निकाला, कहां से निकला? कानपुर से निकला, समझ रहे हो। यानी इसी तरह से बंगाल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, मद्रास, हर जगह से क्षेत्रीय भाषाओं में, क्षेत्रीय मतलब वहां की जो लोकल लैंग्वेज है, वहां की जो रीजनल लैंग्वेज है, उन भाषाओं में भी समाचार पत्र आने लगे। और पहले भी एक चीज बता चुका हूं कि 1885 के पहले लगभग जितने भी समाचार पत्र थे ये हमेशा वीकली आते थे, साप्ताहिक आते थे। और उसके बाद जो समाचार पत्र आए हैं उसमें काफी परिवर्तन हुआ और समाचार पत्र ने दैनिक रूप अख्तियार कर लिया, ठीक है। तो ये चीज याद रखिए। अच्छा, कोई समाचार पत्र दैनिक कब होगा, साप्ताहिक से दैनिक कब? अच्छा, पहले साप्ताहिक क्यों होता था, बाद में दैनिक क्यों हुआ, इसके बारे में बता सकते हैं आप लोग? सुनिए मैं बताता हूं। पहले क्या होता था, एक छोटा सा पब्लिकेशन हाउस होता था, वहां से समाचार पत्र निकलते थे। जो समाचार पत्रों में क्या होती हैं, सूचनाएं होती हैं, उनके आसपास के जगह पर कौन सी घटनाएं घटी, तो उस समाचार पत्र जहां से आता था उसके जो एडिटर होते थे, जो संपादक होते थे, ठीक है, जो संस्थापक होते थे, इन लोगों की एक छोटी सी टीम हुआ करती थी। वो टीम जितना दूर तक फैली रहती थी वहां के समाचार पत्रों को कलेक्ट करके लाती थी। एक हफ्ते तक समाचार जुटाने के बाद इतना हो पाता था कि उसका एक समाचार पत्र लॉन्च किया जा सकता है। यानी प्रतिदिन के हिसाब से अगर देखा जाए तो कोई बहुत बड़ी घटना नहीं रहेगी तो पढ़ेंगे क्या। आज आज ना हम लोग पढ़ते हैं, समाचार खोलते हैं, उसमें पहली बात कितना एडवर्टीजमेंट दिया रहता है, ठीक है। अगर आप अपने जगह पे देख लो, आपका कोई छोटा लोकल एरिया हो, वहां 10-5 किलोमीटर की बात करो, कितनी घटना, क्या उसका एक समाचार पत्र बनाया जा सकता है? आप कहोगे सर नहीं बनाया, इतना इतना तो आता ही नहीं उसमें कि समाचार पत्र बनाए, इसीलिए वेट करना पड़ता था। तो साप्ताहिक आता था, समझ में आ रहा है, साप्ताहिक आता था, मासिक आता था, इस तरह की पत्रिकाएं आती थी, ठीक है। लेकिन बाद में क्या हुआ, जब उनका जो स्कोप था, जो क्षेत्र था, स्कोप नहीं जो क्षेत्र था, जब क्षेत्र बढ़ गया, क्षेत्र का विस्तार हो गया, दूर दूर से लोग सूचनाएं देना शुरू कर दिए, तो उन समाचार पत्रों को कलेक्ट करना आसान हो गया। तो 1885 के बाद ऐसी जो समाचार एजेंसियां थी वो साप्ताहिक से अपना रूप बदल करके दैनिक रूप धारण कर ली, ठीक है। ये पूरी कहानी थी। चलो, तो यानी कुल मिला जुला करके क्षेत्रीय भाषाओं में भी समाचार पत्र आने शुरू हो गए। सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूंगा ईश्वर चंद्र विद्यासागर का, एक महान समाज सुधारक, ठीक है, आप सभी जानते हैं। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने विधवा विवाह को लेकर के कानून बनाने में काफी मदद किया था, इसलिए उनको याद किया जाता है, ठीक है। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर, अपनी कहानी आज मैं इन्हीं से शुरू करूंगा। चलिए, ईश्वर चंद्र विद्यासागर की सबसे बड़ी कृति का नाम बताइए। उन्होंने सबसे पहले कौन सी कृति बनाई थी, क्या बनाया था, ठीक है। तो इनके द्वारा एक लिखे गया समाचार पत्र लॉन्च किया गया था, सोम प्रकाश नाम था, याद रखिएगा सोम प्रकाश। सोम प्रकाश की लॉन्चिंग हुई थी दोस्तों अठारह में। याद रखिएगा कब? अठारह में सोम प्रकाश की लॉन्चिंग हुई थी। और जैसा कि मैंने बताया कि कैसा था, तो जाहिर सी बात है जितने भी थे अभी वीकली ही चलेगा, साप्ताहिक ही चलेगा, ठीक है। एक बात, दूसरी बात दोस्तों, सोम प्रकाश ये जो पत्रिका थी इसमें ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने जो नील आंदोलन चल रहा था उसमें जो कृषक शामिल थे उनके हित की बात कही थी। अब एक बात बताओ, अगर उनके हित की बात कही जाएगी तो ये जो पत्रिका है ये खूब चर्चित हो जाएगी या इसकी प्रसिद्धि कम हो जाएगी, यानी चर्चित हो जाएगी। तो याद रखिए सोम प्रकाश भी चर्चित हो गया और ईश्वर चंद्र विद्यासागर भी चर्चित हो गया। आपसे एग्जाम में पूछता है कि कौन सी पत्रिका इसमें से ऐसी है जिसने नील आंदोलन का समर्थन किया था, तो याद रखिए सोम प्रकाश। कौन सी? सोम प्रकाश ने। अच्छा, एक और पत्रिका है इंदु प्रकाश। कंफ्यूजन होता लोगों को, सोम प्रकाश अलग है, इंदु प्रकाश अलग है। इंदु प्रकाश का संपादन अठारह सौ बासठ में महादेव गोविंद रानाडे जी ने किया है, ठीक है। महादेव गोविंद रानाडे जी ने इंदु प्रकाश का किया है, जबकि सोम प्रकाश उसके तीन साल पहले लॉन्च हुआ था, अठारह सौ उनसठ में ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने लॉन्च किया था। और दोस्तों ये इतना फेमस हुआ, इतना फेमस हुआ उस दौरान कि इस समाचार पत्र के विरुद्ध लॉर्ड लिटन, जो कि गवर्नर था, सॉरी गवर्नर नहीं वायसराय था, गवर्नर जनरल का पद समाप्त हो गया था, वायसराय आ चुका था, तो इसी समाचार पत्र के विरुद्ध लॉर्ड लिटन ने क्या लाया था, जो कि उस समय का वायसराय था, उसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट ला दिया। क्यों? इसके चक्कर में सोचो। और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया दोस्तों अठारह सौ अठहत्तर में। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के बाद उसमें ऐसा कड़क प्रतिबंध बनाया गया, बहुत कड़क प्रतिबंध बनाया गया कि समाचार पत्रों को चलने ना दिया जाए। जो हिंदी समाचार भाषी समाचार पत्र हैं उनके ऊपर ऐसे कड़े प्रतिबंध लागू कर दिए गए कि समाचार पत्रों को रिलीज करने से पहले आप गवर्नर के यहाँ, आप जो उनकी कमेटी होती, परिषद होती, वहां पर आप उसका एक प्रिंट भेजेंगे कि हमको यही छापना है, हम आपको बोलेंगे कि छापिए, तब आप उसको प्रिंट को, उस पेज को पब्लिश कर सकते हैं जनता के सामने। ऐसे नहीं कर सकते, अगर ऐसे कर देंगे तो पूरा प्रेस आपका सील कर दिया जाएगा, आपको उठा के जेल में डाल दिया जाएगा। बताइए कहां का नियम कानून है? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट ऐसा खतरनाक अधिनियम था, ठीक है। तो अठारह सौ अठहत्तर में दोस्तों आपको आगे बताऊंगा, जब प्रेस पे प्रतिबंध बताऊंगा तो वहां बताऊंगा डिटेल से, ठीक है। अभी तो मोटी मोटा आप जानिए। तो अठारह सौ अठहत्तर में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आ गया। ये दोस्तों इनकी पत्रिका इतनी चली, हरिश्चंद्र सॉरी ईश्वरचंद्र विद्यासागर की सोम प्रकाश, कि आगे चल के हिंदू पैट्रियाट का नाम सुना होगा, हिंदी पैट्रियाट को इन्होंने खरीद लिया। हिंदू पैट्रियाट का नाम सुना था ना, हिंदू पैट्रियाट। देखिए ये बार बार पढ़ेंगे ना तभी आपको याद होगा, हिंदू पैट्रियाट। चलिए बताइए हिंदू पैट्रियाट के संपादक कौन थे? मैंने आपको बताया था ह से हिंदू और ह से हरीशचंद्र मुखर्जी। बोलिए हरीशचंद्र मुखर्जी, याद है आपको, हरीशचंद्र मुखर्जी, ठीक है। तो हिंदू पैट्रियाट के संपादक थे। आगे चल के हिंदू पैट्रियाट को कौन खरीद लेता है? कौन खरीद लेता है? ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने खरीद लिया। दोस्तों हरीशचंद्र मुखर्जी ने अकेले नहीं किया था, इसमें कई सारे मेंबर थे। इसमें से एक मेंबर का नाम है क्रिस्टोदास पाल, याद रखिएगा। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्रिस्टोदास पाल।
देखिए याद रखिए ये बहुत बड़े एडिटर रहते हैं, संस्थापक के साथ साथ एडिटर रहते हैं हरिश्चंद्र मुखर्जी, जिन्होंने इस पर बहुत बड़ा काम किया। और कृष्णोदास पाल जो थे ये हरिश्चंद्र मुखर्जी के अंडर में रह के ही काम करते हैं। कृष्णोदास पाल को भारतीय पत्रकारिता का राजदूत कहा जाता, सॉरी राजकुमार कहा जाता है। भारतीय पत्रकारिता का पत्रकारिता का राजकुमार कहा जाता है। अब बताइए क्या ये इंपॉर्टेंट है कि नहीं? अगर आपसे आपके एग्जाम में पूछ दे कि भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार किसे कहा जाता है, भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत राजा राम मोहन राय। अब भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार किसको कहा जाता है? तो कृष्णदास पाल को कहा जाता है। इसीलिए कहता हूं कि डीप स्टडी करिए। जब आप डीप स्टडी करेंगे तो आपको सब कुछ याद होगा, सब इंपॉर्टेंट है। सोम प्रकाश, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, हिंदू पैट्रियाट हरिश्चंद्र मुखर्जी, ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अब हम लोग थोड़ा आगे बढ़ते हैं, इतना समझ में आ गया, इसको मिटा दे रहा हूं दोस्तों। जिन लोग को नोट करके लिखना हो लोग पॉज करके नोट कर लिया करें, ठीक है। और जिनको नोट्स चाहिए, Modern History का नोट्स जब आएगा, ठीक है, जब क्लास आपकी समाप्त हो जाएगी, पूरी Modern History खत्म हो जाएगी, उसके बाद नोट्स लॉन्च होंगे, तो उस नोट्स में ये सब कुछ दिया होगा, तो आप आराम से पढ़ सकते हैं बिना किसी झिझक का, ठीक है। चलिए एक सेकंड रुक जाइए। तो एक तो हो गया हरिश्चंद्र मुखर्जी और सोम प्रकाश हो गया। अगला जो इंपॉर्टेंट है अमृत बाजार पत्रिका, ये भी बड़े इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में थोड़ी सी कहानी बता देता हूं। अमृत बाजार पत्रिका, चलिए बताइए कौन लॉन्च किया था इसको अमृत बाजार? मैंने बताया था अमृत, अमृत किसमें भरा है? सीसी में भरा है। किसमें? सीसी में। तो सीसी बन गया शिशिर, शिशिर कुमार कुमार घोष, शिशिर कुमार घोष। कोई दिक्कत? तो अमृत बाजार पत्रिका के संपादक थे शिशिर कुमार घोष। इनके एक भाई भी थे दोस्तों, उनको उनका भी नाम कभी कभी आ जाता है। उनके भाई का नाम था मोतीलाल घोष। कोई दिक्कत? मोतीलाल घोष। तो कभी कभी क्या करता है ना, शिशिर कुमार घोष का नाम ही नहीं देता, सीधे मोती। तो याद रखिए अमृत, अमृत मोती याद रखिए। तो मोतीलाल घोष और शिशिर कुमार घोष ही संपादक थे अमृत बाजार पत्रिका का। मैं आपको ये क्यों बता रहा हूं दोस्तों, बता रहा हूं क्यों बता रहा हूं। अठारह सौ अड़सठ में पत्रिका लॉन्च हुई थी। बताओ वीकली लॉन्च हुई थी कि दैनिक लॉन्च हुई थी? जाहिर सी बात है वीकली लॉन्च हुई थी। डब्ल्यू दे रहा हूं, समझ जाएगा, ठीक है। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि उन्नीस अठारह सौ अड़सठ तक तो ठीक था, दस साल बाद जब वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आ गया तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अमृत बाजार पत्रिका जो थी इसको अपना स्वरूप बदलना पड़ा। क्या करना पड़ा? इसको अपना स्वरूप बदलना पड़ा और इसको अठारह सौ अठहत्तर में दोस्तों अंग्रेजी भाषा में ये कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब सोचिए समाचार पत्रों ने अपने लैंग्वेज को चेंज कर दिया, खाली किस लिए कि अगर हिंदी भाषी होगा तो समाचार पत्रों पर कड़क प्रतिबंध होंगे और अंग्रेजी भाषा में होगा तो प्रतिबंध से बच जाया जाएगा। इसलिए याद रखिए वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अमृत बाजार पत्रिका को अठारह सौ अठहत्तर में इंग्लिश में लॉन्च किया गया। आगे चल के दोस्तों अठारह सौ इक्यानवे में अठारह सौ इक्यानवे में इस पत्रिका को डेली लॉन्च करना शुरू कर दिया गया, यानी डेली पब्लिश करना शुरू कर दिया गया अठारह सौ इक्यानवे में। एक तो इंपॉर्टेंट था। अगला चलिए नोट करता हूं, एक और इंपॉर्टेंट है, आ, कई बार एग्जाम में पूछा आपसे, तो मद्रास से वो लॉन्च होता था हिंदू, द हिंदू नहीं दोस्तों, खाली हिंदू की बात कर रहा हूं, ठीक है। हिंदू एक ये भी समाचार पत्र बहुत प्रसिद्ध है, ये मद्रास से लॉन्च होता था और 1878 जिस वर्ष वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था उसी वर्ष लॉन्च हुआ था। इसको लॉन्च किया था वी राघवाचारी ने। किसने? वी राघवाचारी ने, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया। जितने पत्र पत्रिकाएं आपको आज मैं बता रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। वी राघवाचारी दोस्तों ये इंग्लिश का था, तो आपको ध्यान, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि 1878 एक ऐसा टाइम पीरियड है जब समाचार पत्र अधिकतम किस भाषा में हो गए, इंग्लिश भाषा में आने शुरू हो गए। हाँ, हालांकि था वीकली ही, अभी भी अठारह सौ पचासी नहीं आया है, उसके बाद ये दैनिक रूप धारण करता है, लेकिन ये थोड़ा पहले करता है। इसका क्या रहता है कि अठारह सौ इक्यासी से ये वाला देखिए इक्यानवे में डेली आना शुरू हुआ और ये प्रतिदिन कैसे हो गया, कब से, अठारह सौ इक्यासी में ये वाला प्रतिदिन आना शुरू हो गया था, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ इक्यासी में एक और आया था बंगवासी, इसको निकाला था जोगिंदर नाथ बोस ने, ठीक है। यहीं पे नोट कर दे रहा हूं, दिख रहा है ना, दिखेगा ही, ठीक है। बंगवासी, ये भी कभी-कभी आपसे एग्जाम में पूछ लेता है, बंगवासी, इसको निकाला था जोगिंदर, जोगिंदर नाथ बोस, बोस, ठीक है, जोगिंदर नाथ बोस। तो याद रखिएगा ये तीन चार बड़ा इंपॉर्टेंट है। अमृत बाजार पत्रिका अठारह सौ अड़सठ शिशिर कुमार घोष, मोतीलाल घोष अठारह सौ अठहत्तर, ठीक दस साल बाद इसको अपना भाषा चेंज करना पड़ा, अंग्रेजी में आ गया, जो पहले वीकली था अठारह सौ इक्यानवे में डेली आने लगा। मद्रास से निकलता था हिंदू अठारह सौ अठहत्तर में, वी राघवाचारी इसके संस्थापक थे, अठारह सौ इक्यासी में यह भी डेली हो गया, इंग्लिश भाषा में पहले वीकली आता था। बंगवासी अठारह सौ इक्यासी में था, जोगिंदर नाथ बोस ने इसको स्टार्ट किया था। इसके बाद आपको फिर से लेकर चलता हूं, अठारह सौ इकसठ में एक छूट गया दोस्तों, इंडियन मिरर, बहुत बार ये भी एग्जाम में पूछा है इंडियन मिरर, ठीक है, उसको भी याद रखिएगा। अठारह सौ इकसठ में इंडियन मिरर, अठारह सौ इकसठ। अब क्या करें यार, पता है इतने सारे पत्रिकाएं हैं ना, कई कुछ ना कुछ छूट ही जाता है, जितना याद किया रहो ना कुछ ना कुछ दिमाग से स्किप कर जाए, जैसे याद आता है बता देता हूं। तो इंडियन मिरर इसको याद रखिएगा, इसको देवेंद्र नाथ टैगोर ने, किसको, इसको किसने लॉन्च किया था, देवेंद्र नाथ, देवेंद्र नाथ टैगोर ने इसको लॉन्च किया था। इनके साथ और कई सारे मित्र थे, मनमोहन घोष, इनका ना भी नाम आता है, मनमोहन घोष, ठीक है, इनका नाम भी आता है। दो लोगों का नाम याद रखिए, ज्यादातर यही वाला याद रखिए, देवेंद्र नाथ टैगोर, मनमोहन घोष ने इंडियन मिरर लॉन्च किया था अठारह सौ इकसठ में, ठीक है। ये एक बात याद रखिए, पहले वीकली आता था, नहीं, इंडियन मिरर शुरू से ही डेली था, ठीक है, ये डेली बेसिस पे आता था, इसको याद रखेगा। इसके अलावा इसके मेन एडिटर में दोस्तों केशव चंद्र सेन थे, इसके संपादकीय विभाग में बैठते थे केशव चंद्र सेन, बड़ा इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे, उनका नाम याद रखेगा। तो केशव चंद्र सेन भी यहीं से जुड़े थे, केशव चंद्र सेन याद रखेगा। देवेंद्रनाथ टैगोर है तो केशव चंद्र सेन जाहिर सी बात होंगे। तो इंडियन मिरर मोस्ट इंपॉर्टेंट। और केशव चंद्र सेन ने इसके बाद अपना खुद एक समाचार पत्र लॉन्च किया था, अपना स्पेशल, जिसका नाम था सुलभ समाचार पत्र। क्या था? सुलभ समाचार पत्र। अभी तक एग्जाम में कभी पूछा नहीं गया है, लेकिन पूछा जा सकता है। क्यों? क्योंकि केशव चंद्र सेन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनके द्वारा लॉन्च किया गया था, ये इन्होंने अकेले लॉन्च किया था बांग्ला भाषा में सुलभ समाचार पत्र, ठीक है।
चलो अब हम लोग कलकत्ता से थोड़ा सा बढ़ते हैं बंबई की तरफ और बंबई का हाल चाल लेते हैं कि मुंबई में जो है किस तरह से चीजें हो रही थी। दोस्तों बंबई में अगर आएंगे तो आपको मैं लेके चलूंगा सीधे 1881 में, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पत्रिका बंबई में यहां से लॉन्च हुई, ठीक है। एक पत्रिका का नाम था दोस्तों समाचार पत्र, एक का नाम था मराठा, एक का नाम था केसरी। बहुत इंपॉर्टेंट, मराठा और केसरी। मराठा आपको लग रहा होगा मराठा भाषा में, लेकिन ऐसा है नहीं। मराठा वाला जो था ये इंग्लिश भाषा में आता था और जो केसरी था ये मराठा भाषा में आता था, ये मराठी भाषा में आता था। बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखने लायक है कि नहीं, क्योंकि ऐसे देखो तो अगर आपसे पूछ दे कि मराठा जो समाचार पत्र था ये किस भाषा में आता था, तो कहोगे मराठी भाषा में आता, नहीं, ये इंग्लिश भाषा में। और जो कि केसरी है वो मराठी भाषा में। पूछेंगे कौन लॉन्च किया था, आप कहेंगे बाल गंगाधर तिलक। बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। देखिए मराठा को और केसरी को ये दो अलग अलग लोगों ने लॉन्च किया था। मराठा को लॉन्च किया था आगरकर ने, मराठा को लॉन्च किया था आगरकर ने, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है आगरकर ने। और इसका संपादन किया था केलकर ने, आगरकर और केलकर, तो दोनों याद रखिए कर कर। आगे चल के इसके संपादन का श्रेय किसको जाता है, बाल गंगाधर तिलक जी को, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक आगे चल के, शुरू में नहीं थे, बाल गंगाधर तिलक जी थी जिनको मैं बता रहा हूं, ये शुरू में नहीं थे, ये आगे चल के इसका कार्यभार तिलक जी को मिल गया। तो शुरू में मराठा जो कि इंग्लिश भाषा में थी आगरकर ने संपादन किया था, केसरी ये मराठी भाषा में था, ये केलकर ने इसका संपादन किया था, ठीक है। और इसके बाद बंबई से और कौन था, महादेव गोविंद रानडे, इंदु प्रकाश, इंदु प्रकाश ये भी याद रखिए, इंदु प्रकाश ये तो यमजी रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये भी मैं आपको बता ही चुका हूँ, शुरू में बता दिया, अठारह सौ बासठ में आया था, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके तीन साल पहले सोम प्रकाश अठारह सौ उनसठ में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दोस्तों बंगाली, एक और, अच्छा बंगाली भाषा की बात नहीं कर रहा हूं, बंगाली नाम से एक पत्रिका आती थी, अंग्रेजी भाषा में थी। अच्छा ये इंपॉर्टेंट क्यों है? इंपॉर्टेंट इसलिए है ना, नाम है मराठा, आता है अंग्रेजी भाषा में, नाम है बंगाली, बंगाली भाषा में है नहीं, है अंग्रेजी भाषा में, इसलिए इंपॉर्टेंट है। समझ रहे हैं बात को हमारी? तो यहाँ पे थोड़ा सा नोट करिएगा। और, और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इसको लॉन्च किया था सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने सबसे बड़ा। अब सुरेंद्र नाथ बनर्जी आपको ही पता है कितने इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं। सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने बंगाली समाचार पत्र लॉन्च किया, किस भाषा में? इंग्लिश भाषा में, अंग्रेजी भाषा में, इसका नाम ये है, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए सब याद रखिए, आपके एग्जाम में पूछ सकता है। भारत मित्र भी एक लॉन्च होता था, अच्छा इसका टाइम पीरियड भी पूछ सकता है। अब जाहिर बात है अंग्रेजी यानी अठारह सौ अठहत्तर के बाद होगा, ठीक है, तो अठारह सौ उन्यासी है, ठीक है। इतना तो समझ में आ ही गया होगा कि जो हिंदू के द्वारा, भारतीयों के द्वारा जो समाचार पत्र आ रहा था वो अठारह सौ अठहत्तर के बाद इंग्लिश में कन्वर्ट हो गया टोटली, ठीक है, टोटली मतलब ज्यादातर। भारत मित्र भी एक था, इसको लॉन्च किया था बाल मुकुंद गुप्त ने, ठीक है, ये हिंदी भाषा का था, कलकत्ता से आया था और वीकली लॉन्च होता था भारत मित्र, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको भी यहीं कहीं नोट कर लीजिए। चलिए इधर का मिटा दे रहा हूं।
समझ में आ रहा है कि बस देखिए कठिन चैप्टर है थोड़ा सा, अब यहाँ कुछ है तो है नहीं कि बहुत कुछ यहाँ बताया जाए, जितना इंपॉर्टेंट है उतना बताया जा रहा है, ठीक है। भारत मित्र कौन लाया था? तो बाल मुकुंद, बाल मुकुंद गुप्त लगा लीजिएगा, क्या है? गुप्त, गुप्त गुप्ता कर लीजिएगा। बाल मुकुंद गुप्त लाया था भारत मित्र, और किस भाषा में था? तो बंगाली भाषा में था, ठीक है, ये भी सॉरी हिंदी भाषा में था। किस भाषा में था? हिंदी भाषा में था, ठीक है। गुप्त मतलब जैसे हमें नितिन गुप्ता, तो याद रखें भारत के मित्र नितिन गुप्त, बाल मुकुंद गुप्त और हिंदी, <laughs> ठीक है। कलकत्ता से लॉन्च होता था, हिंदी भाषा में आता था, वीकली रहता था, ठीक है। चलिए एक और इंपॉर्टेंट याद कर लीजिए दोस्तों, उद्दंड मार्तंड उत्तर प्रदेश से कानपुर से आता था, उद्दंत मार्तंड, उद्दंत मार्तंड ये उत्तर प्रदेश के कानपुर से आ रहा था, यूपी के कानपुर से। जुगल किशोर इसके संपादक थे, जुगल किशोर ये पहला था हिंदी भाषा में जो पहला समाचार पत्र था वो कौन सा था? उद्दंत मार्तंड था। किसने लॉन्च किया था? जुगल किशोर ने लॉन्च किया था। कब किया था? 1826। राजा राम मोहन राय ने 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की, उसके दो साल पहले कहानी है, ठीक है। जुगल किशोर ने 1826 में लॉन्च किया था उद्दंत मार्तंड, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए एक और आगे बढ़िए, हिंदोस्तान, हिंदुस्तान नहीं, हिंदुस्तान नहीं, हिंदोस्तान, ठीक है, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान नहीं दोस्तों, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान को लॉन्च किया था मदन मोहन मालवीय ने, बहुत इंपॉर्टेंट है, अब नाम भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मदन मोहन मालवीय जी ने इसको लॉन्च किया। इनके साथ थे नारायण प्रताप मिश्र, नारायण प्रताप मिश्र, ये भी इंपॉर्टेंट है, दोनों लोग इंपॉर्टेंट है। तो हिंदुस्तान पत्रिका को लॉन्च किया था, वीकली पत्रिका थी, ये भी याद रखेगा। एक और व्यक्ति है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, उसी के साथ हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र। आप सभी जानते हैं ना भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाम सुने होंगे, ठीक है। चलिए इधर का मिटा देते हैं और इधर नोट कर देते हैं, तो आप भी साथ साथ या तो नोट कर लीजिए या तो याद कर लीजिए, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है। अब भारतेंदु हरिश्चंद्र जो थे ये हिंदी साहित्य के बहुत बड़े रचनाकार इनको कहा जाता है, माना जाता है, ठीक है। तो हिंदी साहित्य में बहुत बड़ा योगदान है भारतेंदु हरिश्चंद्र का। इनका मासिक हिंदी भाषा में आता था कवि वचन सुधा, याद रखिए कवि वचन सुधा, ठीक है, कवि वचन सुधा। कब लॉन्च हुआ था दोस्तों? 1867 में। कब? 1867 में कवि वचन सुधा लॉन्च हुआ था। किसके द्वारा प्रकाशित किया गया? भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा। मासिक था, इन्होंने जितना निकाला सब मासिक ही निकाला मैक्सिमम, ठीक, मंथली था। एक तो ये था और एक था हरिश्चंद्र मैगजीन, हरिश्चंद्र मैगजीन याद रहेगा, हरिश्चंद्र मैगजीन, ये भी इन्हीं की थी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये दो इनके द्वारा, ये, ये वाली बाद में आई थी अठारह सौ सड़सठ पाँच बहत्तर, ठीक है, बहत्तर में आया था ये वाला, दूसरा वाला याद रखिएगा। एक और याद रखिए, बाल मुकुंद गुप्त, वो भारत मित्र निकाले थे, और बाल कृष्ण भट्ट, ये भी याद रखिएगा, ठीक है, बाल कृष्ण भट्ट ने निकाला था।
बाल कृष्ण भट्ट हिंदी प्रदीप कौन सा निकाला था? हिंदी प्रदीप, प्रदीप, हिंदी प्रदीप लॉन्च किया था बालकृष्ण भट्ट ने। ये भी इंपॉर्टेंट है। कब लॉन्च किया था? 1877 में। 78 में लॉन्च किया ना तो तुरंत अंग्रेजी में कन्वर्ट हो गए होते, ठीक है। तो ये सब याद रखिए। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। जानबूझकर मैं आज की क्लास थोड़ी सी छोटी करके रखा हूँ, क्यों? क्योंकि थोड़ा सा टिपिकल होता है ये सब याद करना, लेकिन आप याद करिए, बहुत ज़रूरी है और आपके हित के लिए मैं कह रहा हूँ। ये सारा पॉइंट पढ़िए और खास करके pcs जैसे बड़े एग्जामों में यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। अगर एक दो बार आप रीड किए रहेंगे तब आप अच्छे से याद कर पाओगे। अभी और भी क्लास लेके आऊंगा मैं जिसमें 1885 के बाद कितने समाचार पत्र आए उनकी भी क्लास दूंगा, और खासकर जो प्रतिबंध लगाया गया वो हम लोग पढ़ा जाएगा। प्रतिबंध के बाद दोस्तों हम लोग आएंगे पाश्चात्य शिक्षा का भारत में प्रचार प्रसार कैसे होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो वहाँ हम लोग देखेंगे कि वो डिस्पैच वगैरह क्या था, वहाँ पे वो सब कवर करेंगे। तब जा करके हम लोग पहुँचेंगे कहाँ पर? कांग्रेस। तब हम लोग कांग्रेस की स्थापना किया जाएगा और उसके बाद ज़्यादा कुछ है नहीं। कांग्रेस की स्थापना होने के बाद क्लास बहुत तेज चलेगी, क्योंकि कांग्रेस की स्थापना 1885, हमारा देश आजाद हुआ 47 में। अगर सीधा सीधा 50 साल इधर कर लें, 15 उधर कर लें, तो 65 साल का इतिहास पढ़ने में कितना समय लगेगा आप बताओ। 5000 साल का इतिहास पढ़ के तो हम खाली कर दिए, तो 65 साल का इतिहास पढ़ने में कितना समय लगेगा? ज़्यादा नहीं लगेगा, बहुत कम लगेगा। तो आगे हम लोग बड़ा जल्दी कवर कर लेंगे। चलिए इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों तो शेयर जरूर से करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा भाई बंधु इसको देख पाएँ। और किसी तरह का एडवर्टीजमेंट आता है तो निवेदन आप सभी से, उसको पूरा देखेगा, उसको स्किप मत करेगा, ठीक है। Thank you, thank you so much.